सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant चैनल को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। Hello Dosto, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको Realme Narzo 10 के realme UI 2.0 के जनवरी मंथ के न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिलेगा और क्या है इसका अपडेट लॉग और क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलते हैं, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर Realme वालों ने अपने Realme Narzo 10 के अंदर realme UI 2.0 का जनवरी मंथ का न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट जो है रोल आउट करना चालू कर दिया है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं Realme Narzo 10 का मॉडल नंबर RMX2040 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है C.12 है और ये ऑफिशियल वर्जन है दोस्तों, I mean stable update है और इस अपडेट का जो साइज है 710 MB का है और इसका रोल आउट डेट जो है 14 जनवरी 2022 है। तो ये था इसका बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात की जाए इसके अपडेट लॉग की, तो यहाँ पर अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर जनवरी 5 2022 के साथ करंट मंथ का लेटेस्ट इनहेंस सिस्टम सिक्योरिटी देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो ऐप्स के अंदर अगर दोस्तों आपको व्हाट्सएप में इमेज वगैरह रिसीव होता है तो जो इमेज है वो लोड नहीं हो पाता था, लोड होने में प्रॉब्लम करता था, जिसकी वजह से जो इमेज है वो प्रॉपरली शो नहीं हो पाता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर दोस्तों सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी जो है लेगिंग इशू देखने को मिलता था तो उसको इस अपडेट के थ्रू फिक्स करके बेटर कर दिया है। यहाँ पर मेरे को अभी तक कोई भी लेगिंग इशू देखने को नहीं मिला है। एंड गाइस बात की जाए इसके बैटरी परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर देखेंगे आपको इस अपडेट के बाद जो बैटरी परफॉर्मेंस है थोड़ा इम्प्रूव देखने को मिलेगा। इसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके थोड़ा इम्प्रूव किया है, जिससे कि जो बैटरी परफॉर्मेंस है यहाँ पर थोड़ा इम्प्रूव देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए गेम स्पेस के अंदर 4D vibration और वॉइस चेंजर देखने को मिलता है कि नहीं मिलता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों आपको कोई भी 4D vibration और वॉइस चेंजर फीचर्स देखने को नहीं मिलता है, आपको ओल्ड वाला ही गेम स्पेस देखने को मिलता है। बट यहाँ पर जो गेम का परफॉर्मेंस है उसको थोड़ा ऑप्टिमाइज करके अपग्रेड कर दिया है, जिससे कि जो गेम परफॉर्मेंस है वो स्टेबल और स्मूथ देखने को मिलता है।
तो ये था Realme Narzo 10 का full update log change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।